सबी पत्रकार बंदूओं को नमश्कार आम आदमी पार्टी अर्विन केज रिवाल जी तीन बार दिल्ली का चुनाव जीते हैं एक बार नहीं तीन बार दिल्ली में भारती जनता पार्टी को धूल चटाने का काम करते हैं पंजाब गए वहां आम आदमी पार्टी जीती प्रचंड बहुमत के साथ आम आदमी पार्टी जीती दिल्ली और पंजाब जीतने के बाद अर्विन्द केजरिवाल जी की लोग प्रियता पूरे देश में बढ़ रही है पूरे देश में केजरीवाल का संदेश, शिक्षा और स्वास्त का मॉडल पहुँच रहा है पूरे देश में केजरीवाल के नाम पर लोग जुड रहे हैं, आम आदमी पार्टी से जुड रहे हैं अभी दो दिन पहले भारत को दुनिया का नमबर वन देश बनाने का एक अभियान उन्होंने शुरू किया जिसके समर्थन में देश के अलग-अलग हिस्सों के लोग जुड रहे हैं नरेंद्र मोदी जी के ग्रेह राज्य गुजराथ तक में उसमें बड़ा समर्थन हमें मिलना है और जब केजरीवाल की लोग प्रियता बढ़ रही है केजरीवाल चुनाओं में जीत रहे हैं एक के बाद दूसरा स्टेट दूसरे के बाद तीसरे स्टेट में पहुँच रहे है तो उसका सबसे प्रमुख कारण है दिल्ली का सिक्षा और स्वास्थ का मॉडल दिल्ली के सिक्षा और स्वास्थ की क्रामती इस बात से परेशान होकर इस बात से हैरान होकर नरेंद्र मोदी जी को रात में नीद नहीं आती उनको सिर्फ एक ही चिंता लगी रहती है कि कैसे केजरी वाल को रोकना है कैसे सिख्षा मॉडल को रोकना है कैसे स्वास्थ को मॉडल को रोकना है लेकिन मोदी जी मैं आपको बताना चाहता हूँ ना अब केजरी वाल आपसे रुखने वाले है ना सिक्षा का मॉडल रुखने वाला है और ना ही स्वास्त का मॉडल रुखने वाला है आपने हमारे स्वास्त मंत्री को जिसने मोहला क्लिनिक का मॉडल पूरे दुनिया को दिया जिसने पूरे देश में स्वास्त के छेत्र में एक क्रांती की उसको उठा के जेल में डाल दिया हमारे सिक्षा मंत्री को जेल में डालने की तैयारी है सिक्षा मंत्री को जेल में डालने की तैयारी कैसे हुई कब हुई बहाना क्या लिया जा रहा है सिक्षा और स्वास्त दो ऐसा छेत्र है जहां पर केजरीवाल का मॉडल दिल्ली का मॉडल पूरे दुनिया और पूरे देश में लोगप्रिया हो रहा है अमेरिका का वो अखबार जो नरेंद्र मोडी जी की सरकार के बारे में च्छापता है कि करोना के दौरान लाखों लोगों की मिर्ट्य हुई अमेरिका का वो न्यू यू यूर्क टाइमस अखबार जो मोडी सरकार की असलियत को पूरे दुनिया के सामने रखता है वही अमेरिका का न्यू यू यू यूर्क टाइमस अखबार कल मनीश स्वादिया की फोटो के साथ दिल्ली के सिक्छा मॉडल की चर्चा करता है दिल्ली के सिख्षा क्रांती की चर्चा करता है केजरीवाल के मॉडल की चर्चा करता है इस बात पर पूरे देश को खुस होना चाहिए पूरा देश इससे खुस है कि आज पूरे दुनिया में मनी सिसोधिया की चर्चा हो रही है पूरे दुनिया में उनके सिक्षाक नांती की चर्चा हो रही है पूरे दुनिया में केजरी वाल मॉडल की सा रहना हो रही है लेकिन शर्म आती है हमारे देश के प्रधान मंत्री की सोच इतने छोटे स्तर की सोच है कि दूसरे दिन ही वो मनीज सिसोधिया के घर पे CBI भेज देते हैं उनको खुस होना चाहिए था कि मनीज सिसोधिया के सिख्षा मॉडल की चर्चाज पूरी दुनिया में हो रही है लेकिन वो बौखला कर दूसरे दिन CBI का छापा डलबा देते हैं और मसला शराब नीती नहीं है याद रखियेगा मकसद सराब नीती की जाच कराना नहीं है याद रखियेगा किसी को गलत फहिमी हो तो अपने दिमाग से दूर कर लीजे मकसद एक ही है अरविंद केजरिवाल की बढ़ती लोग प्रियता को रोकना अगर शराब नीती मसला होता अगर शराब मुद्दा होता तो सबसे पहली जाँच गुजरात के अंदर भारती जनता पाटी के जो नेता नकली शराब बनाते हैं जहरीली शराब बनाते हैं सैक्णों लोगों की जान चली जाती है वो जहरीली शराब बनाकर तो जांच तो उनके खिलाफ होनी चाहिए थी जांच की सुरुवात तो उनके खिलाफ होनी चाहिए थी उनके खिलाफ कोई E.D. कोई C.B.I. किसी एजनसी ने कोई जांच की तो इसलिए शराब मुद्दा नहीं है मुद्दा है अर्विंद केजरिवाल की मौडल को सिख्षा के स्वास्त के मौडल को रोकना दिल्ली के मौडल को रोकना लेकिन मैं मोदी जी आपसे बहुत साफ तोर पर कहना चाहता हूँ अपनी छोटी सोच से बाहर आए बड़े मन से काम कीजिए अब केजरिवाल आपसे रुकने वाले नहीं है दिल्ली का सिख्षा मौडल आपसे रुकने वाला नहीं है स्वास्त का मौडल रुकने वाला नहीं है पहले भी आपने सैक्डो प्रयास किये हैं अब भी कर लीजिए पहले भी आपने मुख्यमंत्री के दफ्तर पे CBI का छापा मारा है क्या निकला अस तक कुछ नहीं निकला मनीश सी सोधिया पे CBI का छापा मार चुके हैं क्या निकला कुछ नहीं निकला हमारे 40-40 विधाकों को पकल के जेल में डाला कुछ क्या निकला कुछ नहीं निकला आप रोज CBIED CBIED इन एजनसियों को दिल्ली पुलिस इनको आपने मजाग बना रखा है कि कराइए जांच और हम तो स्वागत करते हैं आप जांच कराइए जितनी जांच करा सकते हैं ना पहले कुछ निकला ना आप कुछ निकलेगा आपका च DJP और नरेंद्र मोदी जी से कहना चाहता हूं मुझे इतनी बात कहनी थे आपका कोई प्रस्म हो तो आप पूछ सकते हैं इन सारी बातों पर इन सारी बातों पर एक हजार बार जवाब दे चुके हैं हम दो इन सारी बातों का जवाब मनिस से सौधिया जी दे चुके हैं पूरी पाटी दे चुकी है मैं आपसे पूस्तो रहा हूं अगर शराब मुद्दा है तो गुजरात में जाच क्यों नहीं होनी चाहिए जहां पर जहरीली सराब से बीजेपी नेताओं ने एक जिला पंचायत का सदस से पकड़ा गया था भाजपा का जिसके घर में जहरीली सराब नकली सराब बन रही थी क्या कारवाई होई EDCBI की क्या कारवाई होती है बीजेपी नेताओं पर EDCBI की यह दुरप्पा जेल गया हेमंत विश्व सर्मा पे जो जाच चल नहीं थी वो जाच में कुछ निकला क्या निकला बताईए नीरो मोदी मेहुल चौक्सी बीस हजार करोन लूट के भाग गये कुछ हुआ नव हजार करोन विजे मालेय लूट के भाग गये कुछ हुआ जल जीवन मिशन का हजारो करोन का भ्रस्टाचार हमने खोला था उत्तर प्रदेश के अंदर कुछ हुआ 42,000 करोन का डियेचे फिल ने घोटाला करना खाया 29 करोन रुपए चंदा दिया है बीजेपी को उसने कुछ हुआ मैं आपको फिल दोहरा रहा हूँ मकसद इनका बहुत साफ है अर्विंद केजरी वाल की बढ़ती लोगपरियता को रोकना मकसद इनका बहुत साफ है सिक्षा और स्वास्त का जो मॉडल आज पूरे देश में लोग प्रिये हो रहा है पूरी दुनिया में लोग प्रिये हो रहा है उसको बदनाम करना वो उसमें काम्याब उनको मिलेगी नहीं उसके बारे में पार्टी फैसला लेगी क्या करना है कैसे हम इस पर अपना जवाब देंगे मैं तो आपको याद दिला रहा हूँ ऐसे ही चीक चीक के सारे उस समय भी चिलाते थे जब सी बियाई पहुँची थी मनीश्य सौधिया के गर अरे बहुत बड़ा घोटाला पकड़ने आये कुछ निकला कुछ नहीं निकला 40-40 विधाकों को जब भी गरिफ्तार किया इतनी ही गंभीरता के साथ इतनी ही चिलाहट के साथ इतना ही चीक चीक के उस समय भी भाजपाई चिलाते थे इस पे ये निकल गया, उस पे वो निकल गया, इस पे ये पकड़ा गया, उस पे राजंदर कुमार के कमपनिया पकड़ी गई है, फ्लैट पकड़ा गया है, बचे का, क्या हुआ भाई आस तर, मैं पूस्तो रहा हूँ आप से, आप बताइए, तो ऐसा पहली बार सुंगलू क स्वास्त का मॉडल, पूरे दुनिया में देश में लोक प्रिय हो रहा है, उसको ही बदनाम करना है, उसको ही रोकना है, एक ऐसी छोटी सोच के प्रधान मंत्री अगर देश में है, तो शर्म आती है कि वो किस प्रकार से इस देश को आगे ले जाना चाहते हैं, कैसे वो इस जाएंगे, क्या उनका सपना इस देश के लिए, क्या सोचते हैं वो इस देश के लिए? EDKO, CBI के दुर्पियोग के खिलाफ, सारे मुख्यमंत्री, सारे नेता सड़क पर उतर उतर के चिला रहे थे, गलती कर दी, गलती कर दी, तो कांग्रेसियों का अगर ये दोरा नजरिया है, तो वो अपना हो जाने हैं. मैंने आपके सामने सिर्फ एक सवाल पूछा, जिसका जवाब कोई ने दे पा रहा है, एक ही सवाल आप से पूछा, कि अगर वास्तों में शराब मुद्दा है, तो जहरीली सराब से जिस गुजरात में सो लोग से जादा मारे गए, वहाँ पर किसकी EDA और CBI की जाच होई अब तक, बताइए मुझे, कौन सा BJP का नेता पकड़ा गया, BJP के खिलाब वह बिल्कुल पंगू हो जाती है, नहीं नहीं हमें तो कुछ नहीं करना, इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ यह बाप, और क्या अकेले यह पहला मामला है, मैंने आपको गिनात हो दिया कि कितनी बार इन लोगों ने कब, ED, CBI, दिल्ली पुलिस, अरे बहीं यह इस प्रकार से काम करते हैं, सोमनाद भारती का कुट्टा पकरने 40 दिल्ली पुलिस रा ले गये थे, कहरे तो उसकी जबडे की जाच करनी है, आप बताइए, ऐसे लोग हैं यह, इस तरह से काम करते हैं तो मनोस्तिवारी बगएर जाच के बैजल जी को क्यों क्लीन चिट दे रहे हैं, उनकी क्या सांट गाठ है, तो यह तो दोहरा रविया है, एक तरफ भाजपा कहती है, जाच हो जाने दीजिए, क्या फरक प्रता है, दूसरी तरफ कहती है, ने, ने, उनकी जाच नहीं होनी चाहिए, तो किसको किसको हिस्सा मिला है, जाच होने दीजिए, यह कौन सा दोहरा रविया है, एक तरफ तो कहते हो, गर्दन दबा दो, फासी पे चढ़ा दो, उल्टा लटका दो, और दूसरी तरफ कहते हो कि क्यों जाच होनी चाहिए, वो उन्हीं से सवाल पूछेगा, खतम करें, अनुराग ठाकुर, इस देश के मंत्री बने है, यही सबसे बड़ी अफसोस की बात है, गोली मारो छापनेता, इस देश का मंत्री बना हुआ है, वो बयान दे रहा है, आप उसके बयान को गंभीरता से ले रहे हैं, और मुस्स उनकी बातों को मैं गंभीरता से नहीं लेता